Hello everyone, welcome to learneasy maths classes. आज इस video में मैं आपको rational number exercise 2a के क्वेश्चंस कराऊंगा। So without wasting a time let's begin. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए Rational numbers क्या होते हैं, व्हाट आर Rational numbers. तो Rational numbers की डेफिनेशंस क्या है, डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, तभी आपको ये टॉपिक क्लियर होगा। तो rational numbers are those that can be written in the form of a upon b. A upon b मतलब न्यूमरेटर में कोई एक इंटीजर की वैल्यू होनी चाहिए, डिनोमिनेटर में भी इंटीजर की वैल्यू होनी चाहिए। यहाँ पर a and b both are integers, both are integers, ठीक है। तो ऐसे नंबर जो अपॉन में दिखाई देते हों, जिसमें ऊपर लिखी हुई वैल्यू और नीचे लिखी हुई वैल्यू दोनों की दोनों इंटीजर होनी चाहिए, but b must not be equal to zero. देखो इंटीजर होने चाहिए ए और बी। इंटीजर्स क्या होते हैं? इंटीजर्स आप जानते हैं, इंटीजर्स प्लस के नंबर भी होते हैं, plus one, plus two, plus three and so on. Zero भी इंटीजर होता है, negative integer minus one, minus two, minus three and so on, ठीक है। तो Rational number की डेफिनेशन क्या होती है? Rational numbers ऐसे नंबर होते हैं जो अपॉन फॉर्मेट में लिखे जा सकते हैं, जिसमें ऊपर न्यूमरेटर वाली वैल्यू और डिनोमिनेटर जो नीचे लिखते हैं हम, वो दोनों के दोनों इंटीजर्स होने चाहिए। बट ऊपर कुछ भी हो, चाहे प्लस का इंटीजर हो चाहे माइनस का इंटीजर हो, इवन ज़ीरो भी हो, ऊपर तो हो सकता है ज़ीरो या पॉजिटिव या नेगेटिव इंटीजर, बट डिनोमिनेटर में जो बी होता है, डिनोमिनेटर में बी जिसको हम कह रहे हैं, वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। B should not be equal to zero. तो ऐसे नंबर्स को हम Rational number बोलते हैं। Rational numbers में आपके सारे नेचुरल नंबर, सारे होल नंबर्स, इवन सारे इंटीजर्स, ये सब के सब कौन सी कैटेगरी में आते हैं? Rational number की कैटेगरी में आते हैं। ऐसा क्यों? नेचुरल नंबर क्या होते हैं? देखो एग्जांपल ऑफ नेचुरल नंबर की बात करें, नेचुरल नंबर होते हैं one, two, three, four and so on. ये सारे के सारे Rational number हैं। क्यों हैं ये रेशनल? आप कहेंगे जी अभी मैंने बताया कि Rational number तो वो होते हैं जो अपॉन में दिखते हैं, तो ये तो अपॉन में दिख ही नहीं रहे, फिर हम इनको रेशनल क्यों बोल रहे हैं? जिनके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं होता, हम अच्छे से जानते हैं उनके डिनोमिनेटर में क्या होता है, वन।
जिन वैल्यूज़ के डिनोमिनेटर में कोई वैल्यू नहीं होती उसके नीचे वन होता है। तो अब तो ये कैसे दिखाई दे रहे हैं, ए अपॉन बी फॉर्मेट में। ये ए की वैल्यू है और नीचे बी, तो दोनों की दोनों वैल्यू क्या है, इंटीजर। ऊपर ए और नीचे बी, ए भी एक इंटीजर है, बी भी एक इंटीजर है, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे नेचुरल नंबर अपॉन फॉर्मेट में लिखे जा सकते हैं। ऊपर और नीचे लिखी हुई वैल्यूज़ सारी इंटीजर हैं और नीचे किसी में ज़ीरो नहीं आ रहा, इसलिए ये कौन है, Rational number. होल नंबर की बात करें, होल नंबर में क्या आते हैं, zero, one, two and so on. ये सब भी सब क्या होते हैं, रेशनल होते हैं। क्यों हैं ये सारे के सारे rational number? Why all these are rational? क्योंकि ये सारे भी अपॉन फॉर्मेट में लिखे जा सकते हैं, इनके सबके अपॉन में कौन है, वन है। तो अपॉन में भी लिखे हुए हैं, ऊपर लिखी हुई वैल्यू और नीचे लिखी गई वैल्यू सारी इंटीजर्स हैं, और नीचे किसी के डिनोमिनेटर में ज़ीरो भी नहीं आ रहा। न्यूमरेटर में ही तो ज़ीरो आ रहा ना, डिनोमिनेटर में तो नहीं है ना ज़ीरो। तो यही बात हमें याद रखनी है, डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ऊपर आपकी कोई सी भी वैल्यू हो, चाहे प्लस की वैल्यू हो चाहे माइनस की वैल्यू हो, ठीक है। इंटीजर्स में देखो, इंटीजर्स के एग्जाम्पल प्लस के भी होते हैं माइनस के भी होते हैं। ज़ीरो एक इंटीजर है, प्लस का वन, प्लस का टू, प्लस का थ्री, सो ऑन। माइनस के भी इंटीजर होते हैं, minus one, minus two, minus three and so on. ये सब के सब भी रेशनल की कैटेगरी में आते हैं। क्यों? क्योंकि इनके डिनोमिनेटर में सबके क्या है, वन है। तो ये सारे के सारे इंटीजर्स जो हैं अपॉन फॉर्मेट में लिखे जा सकते हैं और सबके डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं आ रहा। ज़ीरो से अदर कोई भी वैल्यू आए, अदर वन आए चाहे टू आए चाहे थ्री, नीचे अपॉन में ज़ीरो नहीं आना चाहिए बस नीचे। तो ऐसे नंबर सारे रेशनल होते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपका यही है, आपसे पूछा जा रहा है कि आइडेंटिफाई करो कौन सा इनमें से Rational number है। तो हमें यहाँ पर छांटने हैं कि Rational number कौन है, Rational numbers, ठीक है। तो देखो पहला ज़ीरो है, ये एक Rational number है क्योंकि इसके अपॉन में कुछ नहीं है तो इसके अपॉन में वन लिया जाएगा, ठीक है। दूसरा भी एक Rational number है, क्यों? क्योंकि इसके अपॉन में आपके क्या आ रहा है, निगेटिव इंटीजर आ रहा है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नीचे वाला माइनस जो है ना वो एक्चुअल में ऊपर ही पहुंच जाता है, तो हम इसे नीचे ना लगा के ऊपर भी लगा सकते हैं, ठीक है। नीचे डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं होना चाहिए बस, तो यहाँ पे तो डिनोमिनेटर में वन है। तीसरा इलेवन, वो भी एक Rational number है क्योंकि इसके अपॉन में वन लिया जाएगा। फाइव अपॉन माइनस एट, नीचे जो माइनस है वो ऊपर लगाया जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक Rational number ही है। वन अपॉन टू भी एक Rational number है।
Minus six upon minus five में ऊपर का माइनस और नीचे का माइनस कैंसिल हो जाएंगे तो सिक्स अपॉन फाइव बचेगा, ये भी एक Rational number है। बट जो लास्ट वाला फाइव अपॉन ज़ीरो है ये रेशनल नहीं होगा क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में ज़ीरो आ रहा है, और जिन वैल्यूज़ के डिनोमिनेटर में ज़ीरो आता है ना उनका आंसर नॉट डिफाइंड होता है। ये सिंबल होता है नॉट डिफाइंड का, ठीक है। आप अनडिफाइंड भी लिख सकते हो, अनडिफाइंड, इसका आंसर नहीं दिया जा सकता। ज़ीरो से किसी भी वैल्यू को अगर डिवाइड किया जाएगा तो उसका आंसर क्या आएगा, अनडिफाइंड, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर वन करना है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number two, write the next two rational number in the following pattern. यहाँ पे देखो कुछ वैल्यूज़ लिख कर दी गई हैं, हमें उसमें पैटर्न ढूंढना है कि क्या पैटर्न चला चल रहा है, उस पैटर्न को फॉलो करके अगली दो वैल्यू और लिखनी है हमने, ठीक है। तो देखो यहाँ न्यूमरेटर की वैल्यूज़ को अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या पैटर्न चल रहा है, देखो सब में माइनस तो आ ही रहा है, तो अगली जो दो वैल्यूज़ लिखी जानी है उनके भी न्यूमरेटर में माइनस तो आएगा ही आएगा, माइनस तो लगाना ही लगाना है, ठीक है, क्योंकि सब में माइनस था ऊपर। ये थ्री के टेबल वाली वैल्यूज़ हैं, देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे पैटर्न चलेगा थ्री के टेबल का, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन। डिनोमिनेटर की बात करें, डिनोमिनेटर में फाइव का टेबल चल रहा है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। तो हमसे ये पूछा गया था इसमें पैटर्न पढ़ो और उस पैटर्न की हेल्प से यहाँ दो वैल्यू भरो, तो वो दो वैल्यू कौन कौन सी आएंगी, माइनस का फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव और माइनस का एटीन अपॉन थर्टी। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। अब देखिए next question, question number three, A part, minus two upon three लिखा है और आपसे पूछा है write three rational number equivalent to the following. वो कह रहा है यहाँ पर ये जो फ्रैक्शन दिया गया है इसके इक्विवेलेंट तीन Rational number लिखने हैं, तो तीन बनाने हैं। पहले तो हम यहाँ लिख लेते हैं तीन Rational number जो इसके इक्विवेलेंट बनाने हैं। तो जब भी आप इक्विवेलेंट वर्ड देखो तो आपको करना क्या है, देखो क्वेश्चन में तो दिया था माइनस का टू अपॉन थ्री, इसके इक्विवेलेंट नंबर बनाने के लिए ना आप न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई करोगे किसी भी नॉन ज़ीरो वैल्यू से। क्या बोला मैंने, किसी भी आपका मन करे जिससे जिससे मर्जी मन करे आपका उससे मल्टीप्लाई करे, but non zero. Non zero का मतलब ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, कोई और सी वैल्यू प्लस की हो चाहे माइनस की हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आपका जो मन करे नॉन ज़ीरो वैल्यू से मल्टीप्लाई करो, ठीक है। अब नॉन ज़ीरो तो वन भी होता है, वन से मत करना। क्यों मत करना? क्योंकि जब मैं वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो कोई नया फ्रैक्शन नहीं दिखाई देगा, जो क्वेश्चन में दिया था वही आ जाएगा। तो हमें क्वेश्चन से अलग तीन Equivalent rational number बनाने हैं, तो वन को छोड़ दो, ज़ीरो तो लेना ही नहीं, नॉन ज़ीरो नंबर से मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हम वन छोड़ देते हैं, टू से कर लेते हैं, ऊपर भी और नीचे भी। तो माइनस और इसमें प्लस साइन है, माइनस और plus minus, two multiply two four, upon three multiply two six. तो पहला Rational number जो इक्विवेलेंट है माइनस टू अपॉन थ्री के, वो माइनस फोर अपॉन सिक्स है। इसे इक्विवेलेंट क्यों बुलाया जा रहा है? क्योंकि जब हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कट करते हैं ना, तो ये टू के टेबल से कट होगा। देखो टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो आंसर वही आएगा जो क्वेश्चन में था कट होने। तो दिखाई भले से माइनस का फोर अपॉन सिक्स दे रहा था, लेकिन ये एक्चुअल में था इक्वल उसी के जो क्वेश्चन में था माइनस टू अपॉन थ्री, इसलिए इसको इक्विवेलेंट बुलाया जा रहा है, ठीक है। तो हमें इसे कट नहीं करना, ये तो मैंने सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए बताया आपको, ठीक है। तो पहला equivalent rational number minus two upon three का क्या हो गया, माइनस का फोर अपॉन सिक्स। आपकी मर्जी है, आंसर शीट में आंसर कुछ और भी आ सकता है और हमारा कुछ और भी हो सकता है। ये आंसर वेरी भी कर सकता है, बदल सकता है आंसर शीट से, क्योंकि इसके हम अनगिनत आंसर बना सकते हैं, इनफाइनाइट आंसर, जितने मर्जी चाहे उतने आंसर बना सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि ये आंसर आपका आंसर शीट से मैच हो, ठीक है। तो हमारी मर्जी है, हम किसी से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बट सेम से करेंगे ऊपर भी और नीचे भी। अब हम दूसरा बनाते हैं। क्वेश्चन में दिया था माइनस टू अपॉन थ्री, मैं मल्टीप्लाई ऊपर भी और नीचे भी, जिससे मर्जी चाहे उससे कर लूँ। मेरा मन टेन से कर रहा है तो मैं टेन से कर लेता हूँ, चलो ऊपर भी और नीचे भी। माइनस इसका साइन है, प्लस इसका साइन है, माइनस और प्लस माइनस, टू टेन जा ट्वेंटी अपॉन थ्री टेन जा थर्टी। मैं इनको जब सिंपलेस्ट फॉर्म में कट करूँगा ना, करूँगा सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट, टेन के टेबल से कट हो जाएंगे, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा थर्टी, तो माइनस का टू अपॉन थ्री आएगा और वही आएगा जो क्वेश्चन में था। इसलिए दिखाई तो ये कुछ और दे रहा है, लेकिन ये है इक्विवेलेंट उसी के जो क्वेश्चन में था। तो दो Rational number तो हमने बना लिए। अब बारी है तीसरे Rational number की। ऊपर भी मल्टीप्लाई और नीचे भी मल्टीप्लाई, किसी छोटी वैल्यू से कर लेते हैं। सबसे पहले हमने टू टू से करी थी ऊपर नीचे, अब हम थ्री से कर लेते हैं ऊपर भी और नीचे भी। तो ये बन जाएगा माइनस का सिक्स अपॉन नाइन। तो ये हो गए तीन equivalent rational number part number one के। तो आंसर शीट से आंसर अलग हो सकता है, मैं दोबारा वो रिपीट कर रहा हूँ, हम जितने मर्जी चाहे उतने आंसर बना सकते हैं। तो आंसर शीट से अगर आंसर अलग आ रहा है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इसके हम इनफाइनाइट आंसर बना सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पार्ट नंबर बी, माइनस नाइन अपॉन फोर है, इसके भी तीन Equivalent rational number बनाने हैं, तो वही स्टेप हम फॉलो करेंगे। माइनस नाइन अपॉन फोर है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, बट नॉन ज़ीरो वैल्यू से, नॉन ज़ीरो से, अदर देन वन और ज़ीरो, ना तो आप ज़ीरो लेंगे ना आप वन लेंगे, बाकी चाहे जो मर्जी ले लें आप, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका आंसर, सपोज करो मैं टू से कर लेता हूँ ऊपर नीचे, ठीक है, तो माइनस इसका साइन प्लस इसका साइन, माइनस और प्लस माइनस, नाइन टू जा एटीन, फोर टू जा एट, ये तो पहला हो गया, ठीक है। अब दोबारा से माइनस का नाइन अपॉन फोर लिखो जो क्वेश्चन में दिया था, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करो, इस बार हम थ्री से कर लेते हैं, माइनस और प्लस माइनस, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन अपॉन फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये दूसरा नंबर हो गया। तीसरा माइनस नाइन अपॉन फोर है क्वेश्चन में, ऊपर नीचे फोर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, माइनस और प्लस माइनस, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये हो गए तीन Equivalent rational number, ठीक है। आंसर शीट में आपके अलग दिए हैं, नहीं ये पहला तो सेम है, दूसरा भी सेम है, तीसरा भी सेम सेम दिए हैं। आप कुछ और चाहे वो भी बना सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे सेम ही आ रहे हैं जो आंसर शीट में है। अब देखें part number C, twelve upon seventeen, तीन लिखने हैं। पहला ट्वेल्व अपॉन सेवनटीन में ऊपर भी और नीचे भी टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो बन जाएगा twenty four upon seventeen to जा थर्टी फोर। दूसरा ट्वेल्व अपॉन सेवनटीन में ऊपर और नीचे थ्री से कर लेते हैं, सेम से ही करेंगे, अगर ऊपर थ्री से करी तो नीचे भी थ्री से, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, तो ये हो गया दूसरा Rational number. तीसरा Equivalent rational number बनाने के लिए क्वेश्चन था ट्वेल्व अपॉन सेवनटीन, ऊपर भी और नीचे भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, पिछली बार थ्री से करी थी, इस बार फोर से कर लेते हैं। ट्वेल्व मल्टीप्लाई फोर क्या होता है फोर्टी एट, सेवनटीन फोर जा करेंगे तो क्या आएगा सिक्सटी एट। तो ये हो गए तीन Equivalent rational number twelve upon seventeen के। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर थ्री के सारे पार्ट्स करेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number four, A part, represent the following rational number on a number line. हमें यहाँ number line ड्रॉ करनी है। ए पार्ट में माइनस का इलेवन अपॉन फोर दिया है। सबसे पहला वर्क जब भी आपसे number line ड्रॉ करने के लिए कहा जाए, सबसे पहला वर्क आपको क्या करना है, अगर हम उसको मिक्स्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं तो सबसे पहला वर्क यही है कि हम उसे मिक्स्ड में कन्वर्ट करें। नहीं होगा तो नहीं करेंगे, अगर हो रहा है तो कंपलसरी है आप इसे मिक्स्ड में करो। फोर माइनस साइन तो ऐसे ही लगाओ, फोर के टेबल से इलेवन को डिवाइड करना है तो फोर टू जा एट लेना पड़ेगा, फोर टू जा एट, एट को माइनस करोगे तो रिमाइंडर बचेगा थ्री, तो two whole three upon four हो जाएगा माइनस का, ठीक है। अब हम number line ड्रॉ करेंगे।
number line में यहाँ ज़ीरो ज़ीरो की राइट साइड पे थोड़ी दूर दूर इक्वल गैपिंग पे निशान लगाएंगे और लेफ़्ट साइड पे भी इक्वल इक्वल ही गैपिंग रखें, ये निशान लगा लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्क क्या करेंगे, सबसे पहला वर्क है आपको होल में देखना, यहाँ होल में क्या लिखा है, होल में लिखा है माइनस का टू। नंबर डालते हैं, जीरो के राइट साइड पे प्लस के नंबर होते हैं, प्लस का वन, प्लस का टू, प्लस का थ्री। लेफ्ट पे होते हैं minus one, minus two, minus three. सबसे पहले हमें नज़र किस पे रखनी है, होल में क्या लिखा है, माइनस का टू लिखा है होल में। ये जो माइनस का टू है ना, ये माइनस का टू बता रहा है कि आप जो है माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में ड्रॉ करोगे। यहाँ ये जो नंबर हमें शो करना है पार्ट नंबर वन में number line पर, वो माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में आएगा और कहीं पे नहीं आ सकता। कैसे पता चला, ये जो होल में लिखा है उसके थ्रू पता चला है। यहाँ माइनस टू है तो माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में आएगा। तो इसका वर्क फिनिश हो गया। अब हम इसे भूल जाते हैं, माइनस टू को हम भूल जाते हैं। माइनस टू का वर्क यही था, बस ये बता रहा था कि इन दोनों के बीच में आएगा। अब बारी है डिनोमिनेटर के फोर की। ये जो डिनोमिनेटर वाला फोर है, ये डिनोमिनेटर वाला फोर बता रहा है कि माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में आप फोर पार्टीशन कर दो, चार हिस्से कर दो। चार हिस्से करने के लिए ना तीन निशान लगाएंगे बराबर बराबर दूरी पे, एक निशान, जितनी गैपिंग ये है उतनी गैपिंग पे दो, उतनी गैपिंग पे तीन। देखो मैंने तीन निशान बना दिए, एक कम बनाते हैं। डिनोमिनेटर में कौन था, फोर। इस फोर ने क्या बताया, इस फोर ने बताया कि माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में चार पार्टीशन करने के लिए तीन निशान लगाओ, एक निशान कम लगाना है चार से, ठीक है। जब एक निशान कम लगाएंगे तो एक खाना ये हो गया, दो, तीन खाना, चार खाने, कितने बॉक्स बन गए, चार बॉक्स बन गए, तो हो गए ना चार पार्टीशन। तो जितने डिनोमिनेटर में वैल्यू होगी उससे एक कम निशान लगाएंगे आप, ठीक है। अब क्योंकि ये एक नेगेटिव वैल्यू है और हम जानते हैं नेगेटिव वैल्यू लेफ्ट साइड पर चलती है, राइट से लेफ़्ट की तरफ नेगेटिव आती है और लेफ़्ट टू राइट जाने पर पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव वैल्यू आती है ऐसे जाकर और ऐसे नेगेटिव आती है। तो हमें न्यूमरेटर में जो थ्री लिखा है अब इस पर फोकस करना है। देखो इस माइनस टू का काम क्या था, इस माइनस टू का काम था कि ये बता रहा था माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में लिख लगाना है इसका निशान। फिर दूसरा काम किसका था, नीचे वाले चार का। नीचे वाले चार ने बताया कि माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में चार पार्टीशन करने के लिए आप तीन निशान लगाओ। अब बारी है ऊपर वाले थ्री की। ऊपर वाला थ्री बता रहा है कि जो आपने तीसरा निशान लगाया ना वो ही माइनस ग्यारह पहुँचा रहा है। तीसरा निशान कहाँ से, माइनस टू से चलेंगे लेफ्ट हैंड पर, राइट पे क्यों नहीं चल रहे, क्योंकि ये एक नेगेटिव नंबर है। नेगेटिव नंबर ना लेफ्ट पर चला करता है, राइट पर नहीं चला करता। तो ये तीन वैल्यू कहाँ पर आएगी, माइनस टू के आगे तीसरा निशान, एक दो तीन, ये वाला निशान।
तो हम क्या करेंगे, हम इस पे एक डॉट बनाएंगे और उस डॉट पे लिख देंगे ये एक्चुअल में कौन है, माइनस इलेवन अपॉन फोर। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर ए। अब आते हैं पार्ट नंबर बी पे, two upon five comma three upon five, ये भी number line पे दिखाने हैं। और यहाँ पर दोनों नंबर्स के जो डिनोमिनेटर हैं वो सेम है, तो जब दोनों डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो हमारे लिए ईजी होता है करना, ठीक है। तो हमें क्या करना है, बीच में तो देखो यहाँ पर किसी भी नंबर में, किसी भी फ्रैक्शन में माइनस का सिंबल नहीं आ रहा। जब ये माइनस का सिंबल कहीं है ही नहीं तो ये पॉजिटिव नंबर है, ठीक है। ज़ीरो राइट साइड पे निशान लगाएंगे इक्वल इक्वल गैपिंग पे, जैसे हमने प्रीवियस वाले पार्ट में करा था। लेफ्ट साइड पर भी मार्क लगाएंगे इक्वल इक्वल गैपिंग पे, ठीक है। ये ज़ीरो के लेफ्ट पर minus one minus two, right hand पर प्लस का वन प्लस का टू थ्री फोर, इस तरह से है ये number line. दोनों के दोनों नंबर पॉजिटिव नंबर है, यानी हमारा जो number line हमें ड्रॉ करनी है वो ज़ीरो की राइट हैंड साइड पर आएंगे इनको मार्क करने के लिए पॉइंट, ठीक। पहला काम हमने फर्स्ट पार्ट में क्या सीखा था कि अगर वो मिक्स्ड में कन्वर्ट हो सकता है तो हमें सबसे पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन बनाना है। तो क्या हम टू अपॉन फाइव को मिक्स्ड में कर सकते हैं? नहीं। थ्री अपॉन फाइव को कर पाएंगे? नहीं। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि नीचे बड़ी वैल्यू है और न्यूमरेटर में छोटी। मिक्स्ड फ्रैक्शन में सिर्फ तभी हो सकता है जब न्यूमरेटर बड़ा हो, ठीक है। तो ये मिक्स्ड में तो होंगे नहीं। अब जो वैल्यू मिक्स्ड में नहीं होगी ना, उसको हम प्लॉट करेंगे बिटवीन ज़ीरो टू वन, अगर वो प्लस की है तो। तो प्लस की है तो ज़ीरो टू वन। अगर माइनस की होती लेकिन मिक्स्ड में ना होती तो हम ज़ीरो से माइनस वन के बीच में प्लॉट करते, ये बात ध्यान रखना। इसको क्यों नहीं करा था ज़ीरो से वन के बीच में प्लॉट? क्योंकि भैया यहाँ मिक्स्ड फ्रैक्शन बन गया था और मिक्स्ड फ्रैक्शन में जो होल में लिखा था माइनस टू, उसके थ्रू पता चला कि माइनस टू से माइनस थ्री के बीच में आएगा, इसलिए हमने ज़ीरो से वन फॉलो नहीं करा। इसमें ज़ीरो से वन आएगा क्योंकि ये प्लस के नंबर है तो हम ज़ीरो से प्लस वन लेंगे। अगर ये माइनस के नंबर होते तो ज़ीरो से माइनस वन के बीच में होता। तो अभी हमें ज़ीरो से प्लस वन के बीच में लाइन पे ध्यान देना है, बाकी लाइन को हम भूल जाएंगे, बस इसके बीच में आएंगे ये दोनों के दोनों नंबर। देखो डिनोमिनेटर में कौन है, डिनोमिनेटर में है पाँच दोनों के, तो यहाँ पे चार था। इस चार ने क्या बताया था, जो डिनोमिनेटर में चार है, इस चार ने बताया था कि इसके चार पार्टीशन करो। तो ये पाँच बता रहा है कि इसके बीच में आपको पाँच पार्टीशन करने हैं। पाँच पार्टीशन करने के लिए चार निशान लगाएंगे इक्वल इक्वल दूरी पे। एक पहला निशान, दो, तीन, चार। देखो मैंने चार निशान लगा दिए, थोड़े डार्क कर देता हूँ मैं ये।
ज़ीरो से वन के बीच में कितने निशान लगाए? चार। क्यों नहीं चार निशान लगाए, पाँच क्यों नहीं लगाए? क्योंकि जब मैंने चार निशान लगाए तो ज़ीरो से वन के बीच में पाँच टुकड़े हो गए लाइन के, एक दो तीन चार और ये पाँच। देखो हो गए ना पाँच टुकड़े, तो एक निशान कम लगाना है, ठीक। अब अगला वर्क क्या करना है, क्योंकि ये प्लस का नंबर है, जब प्लस के नंबर होते हैं ना तो आपको राइट हैंड साइड की तरफ चलना होता है। पिछले क्वेश्चन में माइनस का नंबर था तो हम उल्टा चले थे लेफ्ट की तरफ, तो गिनती यहाँ से शुरू करी थी, पहला निशान, दूसरा निशान, तीसरा निशान। यहाँ पे हम उल्टा नहीं चलेंगे, हम यहाँ पे हम क्योंकि ये प्लस का नंबर है तो राइट की तरफ चलेंगे। देखो ऊपर क्या है, न्यूमरेटर में टू है और थ्री, तो ये ज़ीरो है। ये जो पहला निशान है, ज़ीरो को नहीं, ज़ीरो के आगे जो निशान लगाए गए थे ये पहला निशान, ये वन अपॉन थ्री है। ये दूसरा निशान, इस पे बिंदा बनाओ, ये है टू अपॉन थ्री। अगला वाला जो निशान है ये तीसरा निशान है, इस पे बिंदा बनाओ, ये है टू अपॉन फाइव। ये मैंने थ्री गलत लिखा, नीचे थ्री नहीं है, डिनोमिनेटर में क्या चल रहा है, फाइव चल रहा है, डिनोमिनेटर में फाइव आएगा। ये ज़ीरो, पहला निशान कौन है, वन अपॉन फाइव, दूसरा निशान कौन है, टू अपॉन फाइव, तीसरा निशान कौन है, थ्री अपॉन फाइव, ठीक। चौथा निशान कौन होगा, फोर अपॉन फाइव, और जो उसके अगला निशान है वो कौन होगा, फोर अपॉन फाइव के बाद कौन आएगा, फाइव अपॉन फाइव, और फाइव अपॉन फाइव कट करके क्या आता है, वन। इसीलिए देखो यहाँ पर अगले निशान पे क्या लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है, ठीक है। तो हमें यहाँ टू अपॉन फाइव और थ्री अपॉन फाइव दिखाने थे, तो ये आ गए दोनों। इस तरह से पार्ट नंबर बी करेंगे आप। अब देखिए part number C, five upon four, thirteen upon four, minus seven upon four. सारे के सारे फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर सेम है, तो हमारे लिए आसान है। अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं होते ना तो हमें पहले एलसीएम लेके उनके डिनोमिनेटर को सेम बनाना पड़ता, तब जाके वो सारे के सारे एक ही number line में शो कर पाते हम। लेकिन यहाँ पे हमें ऑलरेडी डिनोमिनेटर सेम दिए गए हैं, तो बस हमें अब करना क्या है, हमें करना ये है कि हम इन्हें मिक्स्ड में कर लें। फोर, फाइव वन फोर है तो ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, रिमाइंडर वन बचेगा तो one whole one upon four, comma. इसको भी मिक्स्ड में करेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है तो थ्री होल रिमाइंडर आएगा one, three whole one upon four. और जो तीसरा नंबर है वो एक माइनस का नंबर है तो माइनस लगाएंगे, फोर के टेबल से डिवाइड करेंगे सेवन को तो फोर वन जा फोर, रिमाइंडर थ्री बचेगा तो one whole three upon four. ये आए तीन मिक्स्ड फ्रैक्शन। अब हम number line ड्रॉ करेंगे, मिडिल में लगाएं ज़ीरो, इक्वल इक्वल गैपिंग लेके पहले तो हम निशान लगा लेते हैं यहाँ, लेफ्ट हैंड पे भी लगाएंगे। गैपिंग सब में इक्वल चलनी चाहिए। ज़ीरो के राइट साइड पे प्लस के नंबर होते हैं one two three four. Left hand पर, राइट पे तो प्लस के, लेफ्ट पे माइनस के, minus one, minus two, minus three. देखो पहला नंबर जो है, पहले हम इसे फॉलो करते हैं, बाकी अभी हम बाद में करेंगे, पहले इसको देखते हैं खाली। यहाँ पर सबसे पहले होल में देखो क्या लिखा है, होल में लिखा है वन। ये वन बता रहा है, जो होल में लिखा होता है ना वो क्या बताता है, वो बताता है कि वन से टू के बीच में आएगा। यहाँ वन से टू के बीच में, इस होल वाले वन ने बताया कि वन से टू के बीच में करना है काम। नीचे वाला फोर बता रहा है कि वन से टू के बीच में चार पार्टीशन करने हैं। चार पार्टीशन करने के लिए निशान तीन लगाए जाएंगे, तो इक्वल इक्वल गैपिंग पे तीन निशान, एक दो तीन। तो तीन निशान लगाने से एक से चार के बीच, एक से दो के बीच में कितने हिस्से हो जाएंगे, चार हिस्से। पहला हिस्सा ये है, दूसरा बॉक्स ये है, तीसरा बॉक्स ये है और चौथा बॉक्स ये है। चार हिस्से हो गए, ठीक है। क्योंकि ये एक प्लस का नंबर है तो प्लस का नंबर राइट हैंड पर चलते हैं, राइट हैंड पे आते हैं प्लस के, राइट हैंड पे जाके लेफ्ट पे जाते हैं तो माइनस के आते हैं। ज़ीरो के लेफ्ट पर देखो ये लिखा ना, ज़ीरो के उल्टे हाथ पर माइनस के नंबर, ज़ीरो के राइट पर प्लस के नंबर। यहाँ पर जो होल में वन था उसका काम भी ख़त्म हो गया। इस वन ने बताया कि वन और टू के बीच में आएगा। डिनोमिनेटर में जो फोर था उसका भी काम फिनिश हो गया। इस फोर ने बताया कि वन और टू के बीच में चार बॉक्स बनाने हैं जिसके लिए तीन निशान लगाए जाएं। अब बचा सिर्फ ऊपर वाला वन। ये जो ऊपर वाला वन है ये बता रहा है कि पहला निशान जो आपने लगाया, पहला निशान राइट हैंड की तरफ जाते हैं प्लस के नंबरों में, तो पहला निशान ये दिख रहा है वन और टू के बीच में। यही पहला निशान जो है इस पर डॉट बनाया जाए और इस पर लिखा जाए कि ये है फाइव अपॉन फोर। अब बात करें दूसरे की, दूसरा फ्रैक्शन जो है उसके होल में देखो क्या लिखा है, होल वाला थ्री, ये थ्री बता रहा है कि तीन से चार के बीच में बनाओ, तीन से चार के बीच में, ठीक है। तीन से चार के बीच में करना क्या है, ये जो नीचे वाला चार है इस तीन का तो काम ख़त्म, इस तीन ने बता दिया कि तीन से चार के बीच में आएगा। अब नीचे वाला फोर जो है वो बता रहा है कि थ्री से फोर के बीच में चार पार्टीशन बनाने हैं, चार हिस्से करने हैं इसके। चार हिस्से करने के लिए तीन निशान लगाएंगे, एक दो तीन, ये लगा दिया हमने तीन निशान। अब बारी है ऊपर वाले वन की। ये वन बता रहा है कि जो आपने पहला निशान लगाया था ना वो ही है एक्चुअल में थर्टीन अपॉन फोर। तो पहला निशान हमने थ्री के आगे ये लगाया था सबसे पहले, तो ये है एक्चुअल में कौन, इसके ऊपर डॉट बना देते हैं, ये है थर्टीन अपॉन फोर।
अब बारी है तीसरे की। तीसरा है माइनस का one whole three upon four. यहाँ पर होल में कौन है? माइनस वन। ये जो माइनस का वन लिखा हुआ है होल में, ये माइनस वन बता रहा है कि माइनस वन से माइनस टू के बीच में बनेगा, माइनस वन से माइनस टू के बीच में। तो होल वाले का काम तो ख़त्म। अब बारी है नीचे वाले फोर की, तो माइनस वन से माइनस टू के बीच में नीचे वाला फोर बता रहा है कि चार हिस्से करो, तो तीन निशान लगा लो, एक इक्वल इक्वल गैपिंग पे, दो तीन, तीन निशान लगा लिए। अब बारी है ऊपर वाले नंबर की। ऊपर वाला तीन जो है ना, ऊपर वाला तीन वो बता रहा है कि जो आपने तीसरा निशान लगाया उस पर बिंदा बनाओ आप, तीसरा निशान। देखो ये एक नेगेटिव नंबर है, तो नेगेटिव नंबर कहाँ चलते हैं? उल्टे हाथ की तरफ। तो तीसरा निशान उल्टे हाथ की तरफ चल के देखना है। ये पहला निशान, उधर से मत गिनना, ऐसे मत जाना, उल्टा चलना है, ठीक है। ये पहला निशान, ये दूसरा निशान, और ये जो निशान है ये तीसरा निशान है, तो इस पे बिंदा बनाओ। ये जो तीसरा निशान है यही एक्चुअल में माइनस का सात अपॉन चार। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ का पार्ट सी। तो इस तरह से आप ये तीनों पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Question number five, A part, which of the following represent same rational number. वो कह रहा है इनमें से आपको कौन सा Rational number सेम दिख रहा है। देखो पहला वाला जो है नौ अपॉन माइनस ग्यारह, मैंने अभी बताया था जब भी कभी माइनस नीचे आए तो आप उसे नीचे ना लगा के ऊपर लगाएं, ठीक है, नीचे वाला माइनस ऊपर ही माना जाएगा। एंड माइनस इलेवन अपॉन नाइन, देखो ये दोनों ही नंबर फ्रैक्शन में उल्टे हैं, nine upon eleven, eleven upon nine, ये सेम नहीं है। वो पूछ रहा था कौन से Rational number सेम है, तो ये वाले तो सेम है नहीं, तो दे आर नॉट सेम. आप क्या लिखोगे, ये सेम नहीं है। बी पार्ट की बात करें, बी पार्ट में है माइनस का five upon six and minus twenty five upon thirty. ये जो ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी है ना, ये सेम टेबल से कट सकते हैं, तो मैं इन्हें काटूंगा। माइनस तो ऐसे ही लगाओ, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ऊपर भी काटा फाइव से तो नीचे भी फाइव सिक्स या थर्टी। तो हमारा जो आंसर आया इसे सॉल्व करके वो आया माइनस का फाइव अपॉन सिक्स, और इधर भी क्या है माइनस फाइव अपॉन सिक्स। तो आप क्या लिखोगे, यस दे आर सेम, हाँ ये सेम है। तो हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में भी कन्वर्ट करके देखना है, ठीक है। अब आ जाते हैं पार्ट नंबर सी पे, माइनस सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी है, इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में करते हैं। ये जो है सबसे ज़्यादा चार के टेबल से कट सकता है और किसी टेबल से नहीं कटेगा, फिर तो छोटे टेबल से कटता है। सबसे बड़ा टेबल सिर्फ फोर है, फोर फोर जा सिक्सटीन, माइनस भी लगाएंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये आ रहा है माइनस का चार अपॉन पाँच। अब अगले वाले को देखते हैं, अगला वाला है बीस अपॉन माइनस पच्चीस, माइनस नीचे है और मैंने बताया था माइनस जब भी नीचे आए तो आप उसे ऊपर ही लगाएं, ठीक है। पाँच के टेबल से काटते हैं, माइनस तो ऐसे ही आएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा, तो ये भी माइनस का चार अपॉन पाँच है और ये भी माइनस का चार अपॉन पाँच है, दोनों सेम आए तो आप क्या लिखेंगे, यस दे आर सेम, हाँ ये सेम है।
तो ये हो गया पार्ट नंबर सी। बात करें डी पार्ट की, टू अपॉन माइनस थ्री, नीचे है माइनस देखो, तो हम इसे नीचे ना लगा के ऊपर लगाएंगे, and minus two upon three, इसमें भी माइनस ऊपर है, तो ये तो साफ साफ दिख रहे हैं कि ये कौन है, ये सेम Rational number है, तो यस they are same. तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर फाइव के तीन चारों पार्ट करेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Question number six, A part, write the following rational number in standard form. आपसे कहा गया है कि आप इन्हें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो। देखो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, स्टैंडर्ड फॉर्म को हम सिंपलेस्ट फॉर्म भी बोलते हैं, और स्टैंडर्ड फॉर्म में कभी भी माइनस नीचे नहीं होता, ये और ख़ास बात आप ध्यान रखना। स्टैंडर्ड फॉर्म वो फॉर्म होती है जिसमें हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मैक्सिमम जितना कट कर सकते हैं सेम टेबल से उतना करते हैं। और दूसरी बात, माइनस कभी डिनोमिनेटर में नहीं लेते, उसको हमेशा न्यूमरेटर में लेते हैं। तो देखो यहाँ पर माइनस ऑलरेडी न्यूमरेटर में ही है, तो माइनस तो ठीक जगह पर लगा हुआ है, बस हमें इन्हें अब कट करना है और हमें टेबल ढूंढना है कि मैक्सिमम बड़े से बड़ा टेबल देखें जिससे ये दोनों कट जाएँ। तो हमें यहाँ फोर के टेबल से कटते हुए नज़र आ रहे हैं, ये माइनस तो ऐसे ही लगाएंगे हम ऊपर, फोर वन जा फोर, रिमाइंडर वन बचेगा यहाँ, वन और टू ट्वेल्व हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये तो फोर से कट गया। अब बारी है इसकी, फोर वन जा फोर, रिमाइंडर बचेगा थ्री, थ्री और to thirty two, four eight जा थर्टी टू, तो ऊपर तो आएगा माइनस तेरह और नीचे आएगा अट्ठारह। तो फाइनल आंसर जो स्टैंडर्ड फॉर्म में आया माइनस तेरह अपॉन अट्ठारह। ये अब और नहीं कटेंगे, अगर ये और कटते तो हम इन्हें दोबारा कट करते, ठीक है। अब आ जाते हैं बी पार्ट पे, फिफ्टी अपॉन माइनस थर्टी फाइव। देखो माइनस नीचे आ रहा है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, स्टैंडर्ड फॉर्म में तो माइनस कभी नीचे आता ही नहीं, ऊपर लगाओ सबसे पहला काम। फिर इन्हें पाँच के टेबल से कट कर लो, फाइव टेन जा फिफ्टी और माइनस भी लगाओ टेन में, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो आंसर जो हुआ माइनस का टेन अपॉन सेवन हुआ। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर बी। बात करें सी पार्ट की, Minus one ninety two upon minus का वन हंड्रेड एट। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के माइनस तो ऐसे ही कट हो जाएंगे, दोनों माइनस को कट करा। अब हम इनको कट करते हैं और देखते हैं ये किस टेबल से कट सकते हैं। अगर आपको ना समझ आए कोई बड़ा टेबल जिससे कट रहा हो तो आप छोटे से काट लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे हमें टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। जैसे ये टू से कटते हैं तो हम टू से काट देते हैं, टू नाइन या एटीन, रिमाइंडर क्या बचेगा वन, वन और टू ट्वेल्व, टू सिक्स या ट्वेल्व। इनको भी काटते हैं, टू फाइव या टेन, टू फोर या एट। ये फिर कट रहे हैं, माइनस तो कट चुके थे तो माइनस लगा नहीं किसी में, ये फिर कट रहे हैं, दोबारा काटते हैं। ये जो है ना थ्री के टेबल से काट लो, थ्री से भी कटते हैं, थ्री थ्री या नाइन, थ्री टू या सिक्स, तो इसे भी थ्री से काट लो, थ्री वन या थ्री, रिमाइंडर टू, टू और फोर ट्वेंटी फोर, थ्री एट या ट्वेंटी फोर। ये फिर कटेंगे, किसके टेबल से कटेंगे ये? टू के टेबल से काट लेते हैं। टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू, रिमाइंडर वन बचेगा, वन और टू ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब ये कट नहीं पाएंगे तो फाइनल आंसर लिख देते हैं सिक्सटीन अपॉन नाइन। ये हो गया आपका फाइनल आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seven. Seventh question है, find the value of p in the following. P की वैल्यू फाइंड करनी है। Part number A, minus three upon four is equal to twelve upon p. हमें पी की वैल्यू फाइंड करनी है। सबसे पहला वर्क आपको यहाँ क्या ध्यान रखना है, जो भी अल्फ़ाबेट हमें फाइंड करना है वो कभी डिनोमिनेटर में ना हो। जैसे कि हमें यहाँ p फाइंड करना है और वो अपॉन के नीचे लिखा हुआ है डिनोमिनेटर में, तो अगर आपको फाइंड करने वाली चीज़ डिनोमिनेटर में दी है तो आप सबसे पहले क्या करो, reciprocal on both side, reciprocal on both side. ऐसा करने से जो चीज़ हमको फाइंड करनी है वो डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में हो जाएगी। रेसिप्रोकल दोनों साइड करेंगे तो फोर ऊपर हो जाएगा, माइनस का थ्री नीचे हो जाएगा, p न्यूमरेटर में आ जाएगा और ट्वेल्व नीचे आ जाएगा। ठीक है, कंपलसरी नहीं है कि आप रेसिप्रोकल ही करें, बहुत सारे मेथड्स होते हैं एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने के। एक मेथड और बताता हूँ मैं आपको। ये जो p यहाँ अपॉन के नीचे है, आप इस p को ऊपर ले आओ और थ्री को नीचे ले आओ, इनकी प्लेस को इंटरचेंज कर लो, और ये फोर जो डिवाइड में था ये यहाँ मल्टीप्लाई में ले आओ। तो ये एक मेथड है, इसे भी आप फॉलो कर सकते हो। ठीक है, दोनों तरीके से ही है, आपको जैसे बेस्ट लगता है आप वो कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर डिनोमिनेटर वाले p को कहाँ बनाया, न्यूमरेटर में बनाया, जिसके लिए रेसिप्रोकल करा। अब ये जो p है इसको अकेले बनाने के लिए बस यहाँ से ट्वेल्व को हटाना है, तो डिवाइड वाला ट्वेल्व इधर मल्टीप्लाई में आएगा, तो फोर अपॉन थ्री माइनस का था into twelve is equal to p. Three और ट्वेल्व दोनों कैंसिल हो जाएंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, माइनस का थ्री था तो यहाँ वन भी माइनस का आएगा। अब फोर मल्टीप्लाई फोर करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन में माइनस का वन है इज इक्वल टू पी। जब हम डिवाइड वन से करते हैं तो आंसर वही आता है, तो वन से डिवाइड अगर सिक्सटीन को करेंगे आंसर सिक्सटीन ही आएगा, बट नीचे वाला माइनस कभी डिनोमिनेटर में नहीं लगाया जाता, न्यूमरेटर में लगाया जाता है, तो हम इसे ऊपर शिफ्ट कर देंगे इज इक्वल टू पी। तो फाइनल आंसर जो आएगा वो आ जाएगा माइनस का सिक्सटीन। तो इस तरह से पार्ट नंबर ए करेंगे। पार्ट नंबर बी देखें, Seven upon minus three is equal to P upon twelve. यहाँ पर जो हमको पी फाइंड करना है वो डिनोमिनेटर में नहीं है, न्यूमरेटर में ही है, तो हमें यहाँ रेसिप्रोकल करने की ज़रूरत नहीं, बस ये डिवाइड वाला ट्वेल्व इधर मल्टीप्लाई में लाएंगे, तो seven upon minus three multiply twelve is equal to P. अब थ्री से ट्वेल्व को कट करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये जो थ्री था ये माइनस का था तो वन भी माइनस का आएगा। सेवन मल्टीप्लाई फोर क्या होता है, twenty eight upon minus one is equal to P. जो डिनोमिनेटर में माइनस है वो न्यूमरेटर में कर देंगे, वन से ट्वेंटी एट को डिवाइड करेंगे तो आंसर ट्वेंटी एट ही आएगा। तो फाइनल आंसर पी का क्या आ गया, माइनस का ट्वेंटी एट। तो इस तरह से आप ये पार्ट नंबर बी भी करेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। Nine upon thirty six equal P upon minus twelve. यहाँ भी सेम स्टेप फॉलो करना है। ये जो पी है अल्फ़ाबेट ये न्यूमरेटर में है, तो बस हमें इसको अकेले बनाना है। नीचे वाला ट्वेल्व जो है वो यहाँ डिवाइड से मल्टीप्लाई में आ जाएगा लेफ्ट हैंड पे, तो nine upon thirty six multiply में, अपॉन के नीचे था तो डिवाइड में था, उधर मल्टीप्लाई में आएगा माइनस ट्वेल्व और इक्वल में रह जाएगा पी। अब ट्वेल्व के टेबल से थर्टी सिक्स और ट्वेल्व दोनों कट जाएंगे, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व। ये ट्वेल्व माइनस का था तो वन में माइनस लगेगा, ठीक है। थ्री के टेबल से नाइन को भी कट करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, तो नीचे अब वन आ गया। डिनोमिनेटर में वन कुछ नहीं होता, उसे हम छोड़ देते हैं, बस न्यूमरेटर की न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री मल्टीप्लाई माइनस वन, तो आंसर आ जाएगा माइनस थ्री। तो फाइनल आंसर पी का क्या हो गया यहाँ, माइनस थ्री। इस तरह से पार्ट नंबर सी करेंगे। अब देखिए last part D, part number D question है minus thirty two upon forty eight equal sixteen upon P. यहाँ पर जो हमको अल्फ़ाबेट फाइंड करना है वो डिनोमिनेटर में आ रहा है, तो पहले हम रेसिप्रोकल कर लें, रेसिप्रोकल ऑन बोथ साइड्स, दोनों साइड्स पर रेसिप्रोकल किया जाएगा। तो यहाँ लेफ्ट हैंड पे फोर्टी एट नीचे से ऊपर आ जाएगा और थर्टी टू जो माइनस का है वो नीचे आ जाएगा, और राइट हैंड पे पी ऊपर पहुंच जाएगा और सिक्सटीन नीचे। अब हमें पी को अकेले बनाने के लिए जो अपॉन में सिक्सटीन आ रहा है ये डिवाइड से इधर मल्टीप्लाई में लाएंगे, तो फोर्टी एट अपॉन माइनस का thirty two multiply by sixteen is equal to P. Sixteen के टेबल में सिक्सटीन भी आ जाएगा और थर्टी टू भी, तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, और इसमें माइनस था तो माइनस भी लगाएंगे। टू से टू को काटेंगे और फोर्टी एट को दोनों टू के टेबल से काटते हैं, टू वन जा टू, माइनस भी लगाएंगे क्योंकि इसमें टू में माइनस था तो वन में भी माइनस आएगा। तो नीचे टू के टेबल से काटा, अब ऊपर भी टू के टेबल से काटते हैं, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट। अब नेक्स्ट वर्क आपको क्या करना है, यहाँ सिंपल ट्वेंटी फोर की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो ट्वेंटी फोर वन जा क्या होता है, ट्वेंटी फोर। अपॉन के नीचे माइनस वन था। अब नीचे जो माइनस होता है ना वो कभी नीचे नहीं लगाया जाता, वो मैंने आपको बताया था प्रीवियस क्वेश्चन में भी। अपॉन के नीचे अगर माइनस आए तो उसे आप ऊपर ही लगाएं, ठीक है ना। तो 24 की मल्टीप्लाई वन से करी, 24 हो गया, नीचे वाला माइनस हमने ऊपर शिफ्ट कर दिया तो नीचे बचेगा सिर्फ वन। अपॉन में वन नहीं लिखा जाता, तो फाइनल आंसर पी का क्या हो जाएगा, माइनस का 24। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eight, first part, write the smaller number in each. आपको यहाँ दो फ्रैक्शंस दिए हैं, माइनस का टू अपॉन थ्री, ये एक पहला Rational number है और दूसरा है माइनस थ्री अपॉन टू। आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन स्मॉलर है। देखो स्मॉलर बताना हो या लार्जर बताना हो, सबसे पहले आप डिनोमिनेटर को सेम बनाओ। तो सबसे पहले हम एलसीएम लेंगे थ्री का और टू का, तो LCM of three and two आता है सिक्स। तो हमें दोनों के डिनोमिनेटर में सिक्स बनाना है, ठीक है। तो पहला फ्रैक्शन लिखते हैं, पहला Rational number माइनस का टू अपॉन थ्री है, जिसमें हम माइनस टू अपॉन थ्री में नीचे सिक्स बनाएंगे क्योंकि एलसीएम क्या आया सिक्स। तो एलसीएम जो हमने बनाया है वो एलसीएम हम डिनोमिनेटर में करेंगे सेम, ठीक है। तो हम डिनोमिनेटर को सेम बनाने के लिए इनका एलसीएम ले रहे थे, तो अब हम इनको सेम बनाते हैं। थ्री कितने या सिक्स होता है, थ्री टू या सिक्स होता है, तो नीचे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी टू से करेंगे, ये रूल है। Minus into plus minus, two into two four, three into two six. तो हमने यहाँ इसके डिनोमिनेटर को सिक्स बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई नीचे भी करी और ऊपर भी करी। ऐसे ही अब दूसरा वाला Rational number लेंगे माइनस का थ्री अपॉन टू, जिसको हम डिनोमिनेटर में देखेंगे तो टू आ रहा है, लेकिन हमें सिक्स चाहिए जो हमने एलसीएम बनाया था। तो टू की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो ऊपर भी हमें किससे करनी पड़ेगी, जब नीचे सिक्स बनाने के लिए थ्री से करी तो ऊपर भी थ्री से होगी। माइनस और प्लस माइनस थ्री थ्री जा नाइन। ऐसे ही टू इंटू थ्री करेंगे तो सिक्स हो जाएगा। अब दोनों के आप डिनोमिनेटर को देखोगे ना तो सेम बन गया। जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम आ गए तो अब आप इजीली बता सकते हो माइनस फोर अपॉन सिक्स और दूसरी वैल्यू क्या आई, माइनस नाइन अपॉन सिक्स आई। तो आप इनमें से देख के इजीली बता सकते हो कि कौन इनमें ग्रेटर है कौन इनमें स्मॉलर, क्योंकि इनके डिनोमिनेटर क्या आ गए, सेम आ गए। तो हमें ये देखना है कौन इनमें, क्वेश्चन में पूछा था स्मॉलर बताओ। देखो दोनों ही नेगेटिव वैल्यू है, दोनों ही माइनस के हैं। अब माइनस में जो बड़ा दिखता है ना वो छोटा होता है। जब दो वैल्यूज़ माइनस की होती हैं तो जो बड़ी दिखने वाली वैल्यू होती है ना माइनस में, वो एक्चुअल में बड़ी नहीं होती, वो छोटी होती है। तो इनमें कौन है स्मॉलर, माइनस का nine upon six is smaller.
इन दोनों में माइनस का फोर और माइनस के नाइन में माइनस का नाइन बड़ा दिख रहा है, लेकिन ये स्मॉलर वैल्यू है, इसलिए जो माइनस नाइन अपॉन सिक्स बनाया था वो किसकी हेल्प से बनाया था, माइनस थ्री अपॉन टू की हेल्प से, तो इसलिए हम बोलेंगे माइनस का three upon two is smaller value. तो इस तरह से आप ये पार्ट नंबर ए करेंगे। अब देखिए पार्ट नंबर बी, माइनस का one whole one upon four, minus का one whole two upon three. पहले हम मिक्स्ड फ्रैक्शन को चेंज करेंगे, फोर वन जा four and one five upon four, minus three one जा three and two five upon three. इनके भी डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो हमें एलसीएम लेना है, किसका, फोर का और थ्री का, ट्वेल्व। अब हम दोनों डिनोमिनेटर को ट्वेल्व बनाएंगे, ठीक है। तो पहला क्या था, माइनस फाइव अपॉन फोर था, जिसमें हम नीचे फोर देख रहे हैं, तो ट्वेल्व बनाने के लिए फोर की मल्टीप्लाई थ्री से करनी पड़ेगी। तो ऊपर जो माइनस फाइव था उसकी भी मल्टीप्लाई हम थ्री से करेंगे, तो माइनस और प्लस माइनस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो नीचे ट्वेल्व बन गया। अब हम दूसरा Rational number लेंगे, माइनस का फाइव अपॉन थ्री, जिसमें डिनोमिनेटर में थ्री आ रहा है और एलसीएम ट्वेल्व आया था, तो थ्री की मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तब जाके ट्वेल्व बनेगा। तो ऊपर वाला माइनस फाइव जो है उसकी भी मल्टीप्लाई फोर से करेंगे, तो माइनस का साइन आएगा, फाइव फोर या ट्वेंटी, फोर थ्री या ट्वेल्व। अब इन दोनों के नीचे डिनोमिनेटर में क्या आ गए, सेम आ गए, एक है माइनस का फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व और दूसरा है minus twenty upon twelve. Since यहाँ पर दोनों के डिनोमिनेटर सेम आए हैं, तो अब आप इजीली पता कर सकते हो कौन इनमें स्मॉलर वैल्यू है। दोनों ही माइनस के नंबर हैं और माइनस में बड़ा दिखने वाला नंबर छोटा होता है, तो यहाँ पर माइनस का twenty upon twelve smaller number है, और ये जो हमने माइनस ट्वेंटी अपॉन ट्वेल्व बनाया था ये माइनस के फाइव अपॉन थ्री से बनाया था। So we will write minus की five upon three is smaller value, ठीक है। और माइनस फाइव अपॉन थ्री किससे बना था, माइनस के one whole two upon three से बना था। तो एट लास्ट हम ये भी लिख देंगे, so we will write here, so minus one whole two upon three is smaller. तो ये हो गया आपका final answer question number eight का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number nine, arrange in descending order. आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, तो असेंडिंग या डिसेंडिंग कोई सा भी ऑर्डर पूछा जाए, पहले हमें वही वर्क करना है जो भी हमने क्वेश्चन नंबर एट में सीखा था। सबसे पहले इनके डिनोमिनेटर को सेम बनाना है, तो इनके डिनोमिनेटर को सेम बनाने के लिए हम इनका एलसीएम लेंगे, नाइन का, एट का और थ्री का।
टू के टेबल में सिर्फ एट आता है तो हम टू के टेबल से नहीं करेंगे। थ्री के टेबल में दो नंबर आ रहे हैं, नाइन और थ्री, तो थ्री थ्री जा nine, eight as it is, three one जा थ्री। अब कोई ऐसा टेबल नहीं है जिसमें मिनिमम दो वैल्यूज़ आ जाएं, जैसे कि थ्री और एट है यहाँ, वो सेम टेबल में नहीं आएंगे। तो हमें अब एलसीएम निकालने के लिए क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देनी है इस थ्री की, मल्टीप्लाई इस थ्री से, मल्टीप्लाई ये जो एट बच रहा है उससे भी। ये शॉर्टकट तरीका होता है, ठीक है, एलसीएम फाइंड करने का। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो इन तीनों का एलसीएम क्या आएगा, सेवेंटी टू आएगा। अब आपको करना क्या है, इन तीनों का एलसीएम तो हमने बना लिया। पहले तो मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, ये मैंने क्वेश्चन नोट करा। हमने यहाँ सबसे पहले क्या लिया, एलसीएम, किस किस का, नाइन का, एट का और थ्री का, जो कि सेवेंटी टू आया। तो अब आप एक बड़ा सा अपॉन खींचेंगे और उसके नीचे क्या लिखेंगे, सेवेंटी टू। नाइन के टेबल में सेवेंटी टू एट टाइम आता है, उस एट को आप मल्टीप्लाई करोगे किससे, ऊपर वाले फोर से, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लिखना है जो ऊपर माइनस फोर था उसकी मल्टीप्लाई नाइन के टेबल में सेवेंटी टू एट बार आता है उससे होगी, कॉमा। नेक्स्ट नंबर में ऊपर कौन है, माइनस का फाइव है, माइनस फाइव जो ऊपर आ रहा है उसकी मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, एट के टेबल में जितनी बार सेवेंटी टू आएगा, एट नाइन जा सेवेंटी टू। ऐसे ही थर्ड वाले में करना है, माइनस टू जो न्यूमरेटर में है उसकी मल्टीप्लाई किससे होगी, जितना थ्री के टेबल में सेवेंटी टू आएगा। तो रफ में हम इतना बड़ा तो टेबल हमें याद नहीं है, लेकिन हम इसको डिवाइड करके पता कर लेंगे कि थ्री के टेबल में सेवेंटी टू कितनी बार आता है। तो जब आप रफ में थ्री के टेबल से सेवेंटी टू को डिवाइड करोगे ना, तो थ्री टू जा सिक्स और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो आंसर आएगा ट्वेंटी फोर। तो इसलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई आपको ट्वेंटी फोर से करनी है। अब साइन तो माइनस का आएगा, एट फोर जा थर्टी टू, माइनस और प्लस माइनस फाइव नाइन जा क्या होगा फोर्टी फाइव, माइनस और प्लस माइनस ट्वेंटी फोर टू जा क्या होगा फोर्टी एट, और अपॉन में क्या चल रहा है सेवेंटी टू। अब ये जो अपॉन में सेवेंटी टू है ना, ये हम अलग अलग करके लिखेंगे। और हेडिंग में क्या लिखा था कि आपको कौन सा ऑर्डर लिखना है, डिसेंडिंग ऑर्डर। तो सबसे पहले हम हेडिंग लिखते हैं, now we will write in descending order. Descending का मतलब क्या होता है, बड़े से छोटा। सबसे पहले आपको कौन सा नंबर लिखना है, जो इनमें सबसे बड़ा दिखाई देगा। देखो सारे ही नंबर माइनस वाले हैं, minus thirty two, minus forty five, minus forty eight. Descending में बड़ा लिखना होता है। और माइनस वाले नंबरों में आपको एक बात ध्यान रखनी है जो मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में भी बताया था, बड़ा वो होता है जो छोटा दिखता है माइनस वाली वैल्यूज़ में। तो ये तीनों ही माइनस की हैं, तो इनमें छोटी दिखने वाली एक्चुअली में बड़ी होगी, ठीक है। तो कौन छोटा दिख रहा है, माइनस थर्टी टू सबसे छोटा दिख रहा है। तो माइनस थर्टी टू सबसे छोटा दिख रहा है तो उसको हम सबसे बड़ा कहेंगे। तो सबसे बड़ा नंबर डिसेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले बड़ा ही लिखा जाता है, तो माइनस थर्टी टू लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे माइनस का फोर्टी फाइव, क्योंकि सबसे छोटा दिखने वाला नंबर सबसे बड़ा होता है। फिर उससे बड़ा नंबर कौन है, 45, तो यहाँ लिख दिया। फिर लास्ट में कौन आएगा, माइनस का 48। तो ये माइनस का 48 इन तीनों में सबसे बड़ा दिख रहा था, लेकिन ये कौन सा नंबर है, सबसे छोटा नंबर है, क्योंकि माइनस में बड़ा दिखने वाला नंबर सबसे स्मॉलर होता है। तो ये हमने लास्ट में लिखा क्योंकि ये सबसे छोटी वैल्यू है। तो डिसेंडिंग में हमने क्या करा, बड़े से छोटा नंबर लिख लिया। अब आपको एट लास्ट क्या करना है, यहाँ पर आपको इनकी एक्चुअल वैल्यू लिखनी है। देखो माइनस थर्टी टू जो आया था ना, वो किसकी हेल्प से आया था, माइनस फोर अपॉन नाइन। ऐसे ही माइनस फोर्टी फाइव देखना है। माइनस फोर्टी फाइव हमने यहाँ दूसरी प्लेस पर बनाया था। दूसरी प्लेस पर क्वेश्चन में क्या था, माइनस के फाइव अपॉन एट। ऐसे ही यहाँ तीसरे नंबर पे माइनस फोर्टी एट आया। माइनस फोर्टी एट जो था वो किसकी हेल्प से बना था, माइनस टू अपॉन थ्री की हेल्प से। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। इनको हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लिया। तो इस तरह से आप ये दोनों पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 के। बी पार्ट मैंने ऑलरेडी यहाँ सॉल्व कर रखा है। अब आ जाते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। Question number 10, list 3 rational number between. आपको 3 Rational numbers लिखने हैं वन अपॉन टू और माइनस टू अपॉन थ्री के बीच में। देखो चाहे आपको 3 Rational numbers लिखने हो, चाहे आपको 10 Rational numbers लिखने हो, सबसे पहला काम है आप इनके डिनोमिनेटर को सेम बनाओ, जिसके लिए हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम ऑफ 2 एंड 3 वो कितना आएगा, 6। अब हम दोनों के डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे, 6 बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, पहला है माइनस का वन अपॉन टू एंड दूसरा है माइनस टू अपॉन थ्री। दोनों के डिनोमिनेटर में ना हम मल्टीप्लाई करेंगे। देखो यहाँ 2 था लेकिन एलसीएम 6 आया है, तो 2 कितने जा 6 होता है, 2 3 जा, तो नीचे अगर 3 से होगी तो ऊपर भी 3 से होगी। ऐसे ही यहाँ करेंगे, यहाँ पे डिनोमिनेटर में 3 आया है तो 6 बनाने के लिए 3 मल्टीप्लाई 2 करना पड़ेगा, तब जाके 6 होगा। तो ऊपर भी किससे करेंगे, 2 से। तो ये तो बन जाएगा माइनस थ्री बाई सिक्स और ये बन जाएगा माइनस का फोर बाई सिक्स। अब इनके दोनों के डिनोमिनेटर क्या आ गए, सेम। अब ऊपर के नंबर पे देखो, ऊपर के नंबर में क्या लिखा हुआ है, माइनस का 3 और माइनस का 4। माइनस तीन और माइनस चार के बीच में कोई भी इंटीजर नहीं आता, इंटीजर, इंटीजर नहीं आता माइनस थ्री और माइनस फोर के बीच में। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको number of terms, number of rational number जो पूछे गए हैं क्वेश्चन में वो क्या है, 3। कितने Rational numbers लिखने हैं वो एन होता है। क्वेश्चन में बोला था आप 3 Rational numbers लिखो, तो एन की वैल्यू 3। आप एन प्लस वन लोगे, एन प्लस वन क्या होगा, एन की वैल्यू 3 है तो 3 प्लस एक चार।
एन प्लस वन जो आएगा ना वो इन दोनों में आप मल्टीप्लाई करोगे, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। तो माइनस तीन अपॉन छः था, हम ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी मल्टीप्लाई किससे, फोर से। ऐसे ही दूसरे वाले में भी करेंगे, माइनस फोर अपॉन सिक्स में ऊपर भी मल्टीप्लाई और नीचे भी मल्टीप्लाई किससे, फोर से। तो ये बन जाएगा माइनस का ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर और ये बनेगा माइनस का फोर फोर जा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फोर। देखो डिनोमिनेटर में अभी भी क्या आया, सेम ही आया। अब हम तीन Rational number इनके बीच में आराम से लिख सकते हैं। किन किन के बीच में, माइनस बारह अपॉन चौबीस तो क्वेश्चन में था, माइनस सोलह अपॉन चौबीस भी क्वेश्चन में था। इनके बीच में तीन लिखने हैं, तो माइनस बारह और माइनस सोलह के बीच में कौन आता है, माइनस तेरह, माइनस चौदह, माइनस पंद्रह। इन सब के अपॉन में क्या आएगा, चौबीस आएगा। ठीक है, तो ये हमने सारे के सारे Rational number लिख दिए जो किस किस के बीच में आते हैं, माइनस ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर और minus sixteen upon twenty four के बीच में। ये जो ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर दिख रहा है ना, अगर आप इसे कट करोगे तो ये क्वेश्चन वाली ही वैल्यू आएगी। देखो माइनस का वन, ट्वेल्व वन छः ट्वेल्व, ट्वेल्व टू छः ट्वेंटी फोर, तो ये एक्चुअल में क्वेश्चन की ही वैल्यू है। ठीक है, ये हमने कौन सी वैल्यू लिखी, जो क्वेश्चन में थी। ठीक, ये भी वही है जो हमने क्वेश्चन में लिख रखी थी। देखो अगर मैं इन्हें कट करूं, एट के टेबल से कट हो जाएंगे ये दोनों, एट के टेबल से सिक्सटीन, एट टू जा सिक्सटीन, एट के टेबल से ट्वेंटी फोर कितने बार, थ्री बार, इसमें माइनस था तो माइनस भी लगाएंगे। तो यहाँ पे जो कट करके आ रहा है वो माइनस टू अपॉन थ्री आ रहा है, जो क्वेश्चन में ही दिया था। ठीक है, तो इन दोनों वैल्यूज़ के बीच में क्वेश्चन में तीन लिखने के लिए गए थे, तो तीन हमने लिख दिए। एक तो आएगा माइनस तेरह अपॉन चौबीस, एक माइनस चौदह अपॉन चौबीस और एक माइनस पंद्रह अपॉन चौबीस। ठीक है, इनके बीच में हम साइन लगाएंगे ग्रेटर देन या स्मॉलर देन का। ठीक है, देखो ये माइनस बारह था, ये माइनस तेरह, ये माइनस चौदह, पंद्रह, सोलह, नीचे तो सब में क्या है, सेम है। जब नीचे सेम होता है ना तो बीच में साइन पुट करना ग्रेटर देन या स्मॉलर देन का बहुत ईजी हो जाता है, नीचे सेम हो तो। तो नीचे सब में सेम था। ये सबसे छोटा दिखाई पड़ रहा है, माइनस के हैं सारे, माइनस के सारे नंबर हैं और सबसे छोटा दिख रहा है, तो सबसे छोटा दिखने वाला एक्चुअल में सबसे बड़ा होता है, तो ग्रेटर देन के साइन लगेंगे सब जगह यहाँ ऐसे। अब यहाँ भी वही साइन फॉलो करेंगे जैसे ऊपर लगाए थे प्रीवियस स्टेप में। ठीक है, तो ये वो तीन Rational number आ गए जो क्वेश्चन में पूछे थे, माइनस वन अपॉन टू और माइनस टू अपॉन थ्री के बीच में। तो ये आंसर हो गया टेंथ के ए पार्ट का। आंसर शीट से अलग है। आंसर शीट में अगर आप देखोगे तो उसमें ब्रैकेट में ये भी लिखा है मे वेरी। मे वेरी का मतलब ये आंसर आंसर शीट से अलग भी हो सकता है, क्योंकि किन्हीं दो Rational number के बीच में आप इनफाइनाइट Rational numbers बना सकते हो। इन्होंने तो सिर्फ तीन मांगे थे इन दो के बीच में, लेकिन आप जो है इनफाइनाइट अनगिनत Rational number बना सकते हो जिसकी कोई संख्या ही नहीं है। तो इसलिए आंसर शीट में जो लिखा है वो कोई एक फिक्स्ड आंसर नहीं है, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए हमारा आंसर ये आ गया जो कि करेक्ट है, ठीक है। आंसर शीट से मैच नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, उसमें भी लिखा है कि हम इसके आंसर जितने मर्जी चाहें उतने लिख सकते हैं। अब देखें पार्ट नंबर बी, बी भी सेम वे में करना है। पहला है minus four upon five rational number and दूसरा है माइनस वन अपॉन थ्री। सबसे पहला काम है आप एलसीएम लो फाइव और थ्री का, कितना बनेगा फाइव और थ्री का एलसीएम फिफ्टीन। तो अब हम दोनों में नीचे फिफ्टीन बनाएंगे, माइनस फोर अपॉन फाइव है, अगर नीचे फिफ्टीन बनाना है तो मल्टीप्लाई थ्री से करनी पड़ेगी, तो ऊपर भी थ्री से करेंगे। अगला नंबर देखो माइनस वन अपॉन थ्री है, अगर आपको नीचे फिफ्टीन बनाना है तो नीचे फिफ्टीन बनाने के लिए पाँच से करनी पड़ेगी, तो ऊपर भी किससे करेंगे पाँच से। ये रूल है, जिससे नीचे होगी उससे ऊपर भी होगी। तो ये तो बन जाएगा माइनस का ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन और ये बन जाएगा माइनस का फाइव अपॉन फिफ्टीन। इनके बीच में आप साइन भी लगा दो, मैंने यहाँ पिछली बार साइन नहीं लगवाया था, बट आप लगा लो तो ज़्यादा बेटर है। देखो कैसे मैं यहाँ साइन लगाता हूँ, ये दोनों नीचे तो सेम आ गए, ऊपर देखो दोनों ही माइनस के नंबर हैं और जो छोटा दिखता है ना वो बड़ा होता है। कौन इनमें छोटा दिखाई दे रहा है? पाँच छोटा दिखाई दे रहा है, और ये जो छोटा दिख रहा है ये एक्चुअल में छोटा नहीं है, ये बड़ा है। तो बड़े नंबर की तरफ ओपन साइन आता है और इधर जो बड़ा दिख रहा था वो छोटा नंबर था, तो छोटे की तरफ क्लोज साइन आता है, ठीक है। अब हम ऊपर के नंबर देखें माइनस बारह और माइनस पाँच, इनके बीच में आपको काफ़ी सारे नंबर मिल जाते हैं। माइनस बारह और माइनस पाँच के बीच में माइनस ग्यारह, माइनस दस, माइनस नौ, माइनस आठ, माइनस सात, माइनस छः, ये सब इनके बीच में आते हैं। मुझसे सिर्फ तीन पूछे थे क्वेश्चन में, तो मैं आराम से इनके बीच में तीन नंबर से भी ज़्यादा लिख सकता हूँ। तो मुझे ये वाला स्टेप रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है जो मैंने प्रीवियस पार्ट में यूज़ करा था। एन की वैल्यू तीन लिखी, फिर एन प्लस वन बनाया, यानी तीन प्लस एक चार, फिर उस चार से ऊपर नीचे इधर भी मल्टीप्लाई करी और इधर भी मल्टीप्लाई करी। तो ये सब काम इस पार्ट में करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इनके बीच में तीन नंबर आराम से मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो माइनस बारह अपॉन पंद्रह सबसे छोटा नंबर है, साइन वही लगाना है जो यहाँ लगाया। फिर आएगा माइनस ग्यारह अपॉन पंद्रह, फिर आएगा माइनस दस अपॉन पंद्रह, फिर आएगा माइनस नौ अपॉन पंद्रह। ये तो क्वेश्चन वाली ही वैल्यू थी जो यहाँ बनाई थी हमने। इसके बाद तीन अपने पास से लिख दी हमने जो क्वेश्चन में तीन मांगी थी। बस अब लास्ट में ये वाली लिख दो जो यहाँ हमने लिखी थी, माइनस फाइव अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। ये जो हमने फर्स्ट और लास्ट Rational number लिखा है ये वही हैं जो क्वेश्चन में थे, क्योंकि जब हम इन्हें कट करेंगे ना, किसके टेबल से कट होंगे ये दोनों, थ्री के टेबल से कट हो जाएंगे। तो थ्री के टेबल से देखो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और माइनस आ जाएगा। तो क्वेश्चन में था माइनस फोर अपॉन फाइव और हमारा भी वही आया कट करके, ठीक है। ये तीन हमने बनाए जो क्वेश्चन में मांगे गए थे, माइनस ग्यारह, माइनस दस, माइनस नौ।
और लास्ट में है माइनस पाँच अपॉन पंद्रह, जो कि पाँच के टेबल से कट जाएगा, पाँच तीन जा पंद्रह, पाँच एक जा और माइनस भी, तो ये आएगा माइनस एक अपॉन तीन। ये वो वैल्यू है जो क्वेश्चन में थी, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में ये तीन Rational numbers जो हमें फाइंड करने थे वो ये आ गए। आंसर शीट में अलग दिया है, कोई बात नहीं, बट हमारे आंसर कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है ना, मतलब आंसर शीट से अलग भी हो सकता है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। आप और भी लिख सकते हो, देखो मैंने यहाँ पर आपको बताया माइनस बारह और माइनस पाँच के बीच में नंबर मैंने कौन कौन से लिखे, माइनस ग्यारह, माइनस दस, माइनस नौ। आप माइनस आठ भी लिख सकते हो, इनके बीच में माइनस आठ भी आ सकता है, इनके बीच में माइनस सात भी आएगा, इनके बीच में माइनस छः भी आएगा, वो भी लिख सकते हो। कंपलसरी नहीं है कि जो मैंने लिखा है वही आएगा, माइनस दस, माइनस ग्यारह, माइनस नौ। आप माइनस आठ, माइनस सात, माइनस छः भी लिख सकते हो, वो भी तो इनके बीच में ही आते हैं। तो आंसर शीट में वही दिया हुआ है, अगर आप देखेंगे ना, माइनस आठ भी दिया हुआ है, माइनस सात भी दिया हुआ है, माइनस छः भी दिया हुआ है, तो दोनों करेक्ट है, ऐसे कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। आंसर शीट में भी लिखा है कि हमारा आंसर वेरी कर सकता है, मतलब आंसर शीट से अलग भी हो सकता है। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। So now this exercise is over. I hope आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर ज़रूर करें। In the next video I will give you next exercise.